अमेडिकर युनिवस्टी आगराई युनिवस्टी ने PhD पोस के लिए 2020 के इस्टुडेंट के जिजर्ड डिकलियर कर दिया है जो भी स्टुडेंट सलेक्ट हुए है पेज़िवर के लिए तो इसमें देख सकते हैं आप इस्टुडेंट का रोल नमबर है या फिर एग्जेम्टेट के थो उसी के बाद Applied Business Economics इसमें भी आपको रोल नमबर, स्टुडेंट नेम और अड्मिशन कैटेगरी दी रहेगी बिस्टिस अड्मिस्ट्रेशन इसमें भी आपको स्टुडेंट का नेम, रोल नमबर और अड्मिशन कैटेगरी दी रहेगी इसमेंट हो गया आपका, मैनेशमेंट हो गया, इंगलिश हो गया, आपका, कंप्यूटर साइन्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, हिस्ट्री के बाद में आपका, लो हो गया, एजुकेशन है, एजुकेशन के बाद में आपका, जियोग्राफी हो गया, फिस्ट्री के बाद में Political Science है Military Science हो गया Physiology हो गया Geology हो गया Physical Education है इसमें Library and Information Science हो गया Linguistics हो गया Statistics हो गया Mathematics हो गया Agriculture Chemistry and Soil Science हो गया Agriculture Agronomy हो गया Agriculture Animal has been written Drying हो गया Agriculture Entomology हो गया Social Work हो गया Botany हो गया Chemistry है Economics हो गया इसके बाद Shanskrit हो गया Physiology हो गया Sociology हो गया Hindi हो गया आपको गया इसके बाद में इसमें इंप्रॉटें इंस्रक्शन दिये गया है कि जो भी Qualified Student है तो PSD Pre-Work जो Feast है वो आपको बीस में 2022 से लेकर के करते पने 2022 सक Online University की Website dbrau.org.in पर जमा करनी है जो pre-psd workhorse फीस है वो 25,000 रुपए है जनरल लैंड OBC कैंडिड़ेट के लिए 12,500 है SCST कैंडिड़ेट के लिए इसके बाद में after submitting all qualified करने है must send their fees receipt अपनी online fees जमा करने के बाद में students को अपनी dbrau dean richardbs.gmail.com पर 5 June 2022 तक अपनी fees की receipt mail करनी है उसके बाद में कोई भी student अगर fees deposit नहीं कर पाता इस rate तक तो अपना PSD work के लिए claim नहीं करेगा इक 30 माई के बाद में उसके second and final round of counseling shall be conducted in June against जो भी जिटे बची हुई है उनके लिए जो second round की counseling होगी आकी जोनने करवाई जाएगी